प्रश्न संख्या चार, निम्नांकित में कौन सी संख्याएँ तीन या चार या दोनों से विभाज्य है? क्या वे बारह से भी विभाज्य है? तो निम्नांकित में कौन सी संख्याएँ तीन या चार या दोनों से विभाज्य हैं, क्या वे बारह से भी विभाज्य हैं? तो देखिए तीन से विभाज्यता की जांच कैसे करते हैं, तो सभी अंकों को जोड़ करके देखते हैं। तो देखिए छः तीन नौ, नौ आठ सत्रह, सत्रह सात चौबीस, तो चौबीस तीन से कट जाता है, तीन से विभाज्य है, तो ये पूरी संख्या क्या होगा, तीन से विभाज्य होगा। ठीक है, तो तीन से ये विभाज्य है। और देखिए तीन से इसको देखते हैं तो चार दो छः, छः तीन नौ, नौ सात सोलह, सोलह आठ चौबीस, तो तीन से ये भी विभाज्य है। ठीक है, चौबीस आ रहा है, जोड़ करके तीन से इसको देख लेते हैं तो आठ चार बारह, तीन पंद्रह, पंद्रह सात बाईस, तो बाईस तीन से नहीं कटता है, तो तीन से देखिए ये संख्या विभाज्य नहीं है। ठीक है, इसको भी जोड़ कर देखते हैं तो दो और तीन पाँच, पाँच एक छः, छः चार दस, दस आठ अठारह, अठारह तीन से कट जाता है, तीन से विभाज्य हो जाता है, तो ये पूरा संख्या तीन से विभाज्य होगा। तो तीन से तो अब पता चल गया है कि कौन कौन संख्या विभाज्य है। अब देखिए चार से, तो चार से विभाज्यता का नियम है इकाई और दहाई वाला अंक देखना है, दो अंक देखिए इकाई और दहाई वाला अंक देखना है, अगर विभाज्य हो जाएगा चार से तो ये पूरा संख्या चार से विभाज्य हो जाएगा। तो छत्तीस, छत्तीस देखिए चार से कट जाता है, चार नंबर छत्तीस, तो ये पूरा संख्या चार से विभाज्य है। ठीक है, यहाँ पे देखिए बयालीस है इकाई दहाई वाला, तो ये नहीं कटता है चार से, तो ये संख्या चार से विभाज्य नहीं है। यहाँ पे तैंतालीस है, तो ये भी चार से नहीं कटता है, तो ये संख्या भी चार से नहीं कटेगा, यानी विभाज्य नहीं होगा। अड़तालीस इकाई दहाई वाला अंक, तो ये चार से कट जाता है, बारह चौक अड़तालीस, तो ये संख्या चार से विभाज्य हो जाएगा। तो कह रहा है कि क्या तीन या चार, यानी तीन और चार दोनों से विभाज्य संख्या बारह से भी विभाज्य है? तो जो संख्या तीन और चार दोनों से विभाज्य होगा वह अवश्य ही बारह से विभाज्य होगा। ठीक है, तो उसको भी लिख देना है। तो प्रश्न चार, तो प्रश्न चार में हम लिखेंगे पहले तीन से, इसका उत्तर लिख रहे हैं, तीन से विभाज्य, तीन से विभाज्य संख्याएं। तो तीन से कौन कौन संख्याएं विभाज्य हैं? तो तीन से विभाज्य संख्याएं हैं सात हजार आठ सौ छत्तीस कौमा सतासी हजार तीन सौ बयालीस कौमा तेईस हजार एक सौ तेईस हज़ार एक सौ अड़तालीस। ठीक है, तो तीन से विभाज्य संख्याएं हैं सात हज़ार आठ सौ छत्तीस, सतासी हज़ार तीन सौ बयालीस और तेईस हज़ार एक सौ अड़तालीस। अब देखिए यहाँ पे लिखेंगे चार से चार से विभाज्य संख्याएं हैं सात हज़ार आठ सौ छत्तीस कॉमा तेईस हज़ार एक सौ अड़तालीस। ये दोनों संख्या देखिए चार से विभाज्य हैं, तो तीन और चार, तीन और चार से विभाज्य संख्याएं हैं। देखिए तो तीन और चार से विभाज्य संख्याएं कौन कौन हैं? सात हज़ार आठ सौ छत्तीस कॉमा देखिए तेईस हज़ार एक सौ अड़तालीस यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो इसको भी लिख लेंगे तेईस हज़ार एक सौ अड़तालीस। तो सात हज़ार आठ सौ छत्तीस कॉमा तेईस हज़ार एक सौ अड़तालीस। ठीक है, तो देखिए तीन से भी सात हज़ार आठ सौ छत्तीस कट रहा है और चार से भी, तो इसको लिख देंगे तीन और चार से विभाज्य संख्याएं में तेईस हज़ार एक सौ अड़तालीस तीन से भी विभाज्य है और चार से भी, तो उसको भी लिख देंगे। तो जो तीन और चार से विभाज्य होगा वह बारह से भी विभाज्य होगा, तो उसको भी हम यहाँ पे लिखेंगे। तो लिखेंगे तो लिखेंगे हाँ तीन और चार, तीन और चार से विभाज्य संख्या संख्याएं बारह से भी विभाज्य। तो तीन और चार से विभाज्य संख्याएं बारह से भी विभाज्य हैं। ठीक है, तो इसका उत्तर होगा हाँ। कह रहा क्या वे बारह से भी विभाज्य हैं, तो हाँ होगा उत्तर, क्योंकि जो तीन और चार से कटेगा वह बारह से कटेगा ही। ठीक है, तो इस तरह से हम इसका उत्तर देंगे।
तो देखिए सात हज़ार आठ सौ छत्तीस और तेईस हज़ार एक सौ अड़तालीस बारह से भी विभाज्य होगा। प्रश्न पाँच, निम्नांकित में से प्रत्येक में देखिए ये जो चिन्ह दिया हुआ है इसकी जगह सबसे छोटी संख्या लिखें जिससे यह संख्या तीन से विभाज्य हो। तो प्रश्न पाँच, तो प्रश्न पाँच का ये है दो छः चार, देखिए यहाँ पे रिक्त स्थान है एक नौ, तो ये स्थान पे एक अंक छूटा हुआ है, तो सबसे छोटी संख्या यहाँ पे भरना है जिससे यह संख्या तीन से विभाज्य हो जाए। ठीक है, तो देखिए तीन से विभाज्यता का नियम क्या है, सबको जोड़ करके अंक देखेंगे। तो दो और छः आठ, आठ चार बारह, बारह एक तेरह, तेरह नौ बाईस। देखिए फिर से दो छः कितना हुआ आठ, आठ चार बारह, बारह एक तेरह, तेरह नौ बाईस, नौ एक दस, दस चार चौदह, चौदह छः बीस, बीस दो बाईस, बाईस आ रहा है जोड़ करके, तो बाईस तो तीन से कटता नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे तो बाईस के बाद देखिए तेईस, तेईस भी तीन से नहीं कटता है, चौबीस, हाँ चौबीस तीन से विभाज्य हो जाता है। तो बाईस में कितना जोड़ेंगे कि चौबीस आएगा, दो, तो यहाँ पे क्या भरेंगे, दो भरेंगे, तो इसका उत्तर होगा दो छः चार दो एक नौ। देखिए इसके स्थान पे दो भरेंगे, देखिए यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि आप जोड़ के देखिए नौ एक दस, दस दो बारह, बारह चार सोलह, सोलह छः बाईस, बाईस दो चौबीस, तो चौबीस तीन से विभाज्य है, तो ये पूरा संख्या तीन से विभाज्य होगा। तो दो सबसे छोटा संख्या यहाँ पे हम भरे हैं क्योंकि बाईस आ रहा था इसको जोड़ करके। ठीक है, तो बाईस के बाद जो नज़दीक अंक है वो है चौबीस है तीन से विभाज्य होने के लिए, तो चौबीस, बाईस से चौबीस लाने के लिए यहाँ पे दो चाहिए, तो दो भर देंगे। देखिए बी में, बी में है नौ एक नौ छः छः, नौ एक नौ छः छः, ठीक है, तो इस स्थान पे भरना है। तो देखिए पहले इसको जोड़ के देखते हैं, नौ एक दस, दस नौ उन्नीस, उन्नीस छः पच्चीस, पच्चीस छः इकतीस, इकतीस आ रहा है।